बच्चों, आज हम भाषा और लिपि का अध्ययन करेंगे। भाषा भाषा शब्द संस्कृत के भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ है बोलना। बोलते समय हम अपने मुख से जिन सार्थक ध्वनियों को निकालकर अपने भाव या विचारों को प्रकट करते हैं, उसी को हम भाषा कहते हैं। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों या भाव को बोलकर या लिखकर दूसरे मनुष्यों तक पहुंचाता है। उपयुक्त परिभाषा के आधार पर यह स्पष्ट है कि मनुष्य अपने विचारों या भाव को व्यक्त करने के लिए भाषा का प्रयोग दो प्रकार से करता है, एक बोलकर और दूसरा लिखकर। स्पष्ट है कि भाषा के दो रूप होते हैं, एक मौखिक भाषा और दूसरा लिखित रूप। मौखिक भाषा बोलकर प्रकट की जाने वाली भाषा है। यह भाषा सबसे प्राचीनतम है। विचारों के परस्पर आदान प्रदान का यह साधन सबसे सरल और सहज है। उदाहरण के तौर पर मौखिक भाषा का प्रयोग हम वार्तालाप करने, टेलीफोन और बातचीत करने आदि में प्रयोग करते हैं। लिखित रूप लिखित रूप का विकास मौखिक भाषा के विकास के बाद हुआ। इस रूप में लिखकर भाव और विचारों को हम पूरी तरीके से प्रकट करते हैं। लिखित भाषा के माध्यम से ही मनुष्य जाति का इतिहास सुरक्षित हो पाया है। उदाहरण, इसका प्रयोग पत्र व्यवहार करने, कहानी और कविता लिखने के लिए किया जाता है। हमारे प्राचीन ग्रंथ, वेद, उपनिषद आदि भाषा लिखित रूप के ही जीवंत उदाहरण हैं। भाषा की इकाइयाँ। ध्वनि मुख से निकलने वाली प्रत्येक स्वतंत्र आवाज़ ध्वनि कहलाती है। दूसरा, वर्ण, वह मूल ध्वनि जिसके खंड न किए जा सकें।
उसे हम वर्ण कहते हैं। शब्द वर्णों के सार्थक समूह से ही शब्द बनते हैं। वाक्य शब्दों का ऐसा व्यवस्थित सार्थक समूह जो किसी विचार अथवा भाव को पूर्णतः व्यक्त कर सकता है। आइए अब हम लिपि के बारे में जानें। लिपि किसे कहते हैं? भाषा की मूल ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने की निश्चित किए गए चिन्हों को लिपि कहते हैं। सरल शब्दों में हम समझें, किसी भी भाषा के लिखने के ढंग को हम लिपि कहते हैं। प्रत्येक भाषा की अपनी अलग अलग लिपि होती है। यहाँ विभिन्न भाषाओं की लिपियों को हम देखेंगे। हिंदी, संस्कृत, गुजराती, नेपाली और मराठी की लिपि देवनागरी है। उर्दू की लिपि फारसी है। अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच की लिपि रोमन है। पंजाबी की लिपि गुरुमुखी, बंगला की लिपि बंगला और चीनी भाषा की लिपि चित्र लिपि है।